Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. Guys, कभी ना कभी तो हम अपनी डेली लाइफ में ऐसे sentences बोलते ही हैं जैसे पापा को फ़ोन दो, रुको मैं मम्मी को फ़ोन दे रहा हूँ, तुम्हें किसी बड़े को फ़ोन देना चाहिए था, जल्दी मुझे फ़ोन दो। ऐसे sentences हम तब बोलते हैं जब भी हम किसी से फ़ोन पर बात कर रहे होते हैं और हम या फिर सामने वाला बोल देता है कि एक पर्टिकुलर पर्सन को फ़ोन दो, यानी कि उससे बात कराओ। आइए देखते हैं कि ऐसे sentences को बोलने के लिए कौन सा स्ट्रक्चर फॉलो होता है english में। इसके रूल में सबसे पहले पास द फोन आता है, जिसका मतलब होता है फ़ोन देना। पास का सेंस ऐसे sentences में देना से होता है। इसके बाद टू आता है और लास्ट में नाउन या प्रोनाउन में से कोई एक आता है जिसमें हम उसको मेंशन करते हैं जिसको फ़ोन देने के बारे में हम अपने सेंटेंस में बात कर रहे हैं। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आता है और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आता है, जैसे कि me, you, him, her, us, them. यहाँ पर ये जो पास है ये as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि पासेस, पास्ड, पासिंग। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। पापा को फ़ोन दो, pass the phone to father, pass the phone to father. रुको मैं मम्मी को फ़ोन दे रहा हूँ, wait I am passing the phone to mother, wait I am passing the phone to mother. तुम्हें किसी बड़े को फ़ोन देना चाहिए था, you should have passed the phone to some elder, you should have passed the phone to some elder. जल्दी मुझे फ़ोन दो, quickly pass the phone to me, quickly pass the phone to me. तुम उसे फ़ोन क्यों नहीं दे रहे हो, why are you not passing the phone to her, why are you not passing the phone to her. अब एक सेंटेंस आपके लिए, अपने भाई को फ़ोन दो। इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे channel को subscribe कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।